हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपके साथ शेयर करेंगे बाथरूम को साफ़ करना, वो भी बिना हाथ लगाए, बिना मेहनत और बिना एक भी रुपये खर्च किए हुए, सिर्फ दस मिनट में। जो चीज़ें हम फेंक देते हैं कूड़े में, हम उसी से अपने बाथरूम को आज चमकाने वाले हैं। तो आप देख सकते हैं कि हमारा बाथरूम कितना क्लीन हो गया है। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। मैंने नींबू का छिलका लिया है। जैसे कि आप लोग नींबू का रस निकाल लेते हैं और नींबू का छिलका फेंक देते हैं, तो इसे फेंकना बिल्कुल भी नहीं है, इसे हम ग्राइंड कर लेते हैं। ये बहुत ही अच्छा क्लीनिंग का काम करेगा। छिलके को मैंने ग्राइंड कर लिया है। अब इसे हम निकाल लेते हैं एक बाउल में और इसमें हम डाल रहे हैं एक चम्मच नमक। नमक बहुत ही अच्छा क्लीनिंग का काम करेगा। और इसमें हम डाल रहे हैं एक चम्मच हार्पिक, क्योंकि बाथरूम मेरा बहुत गंदा है इसलिए थोड़ा सा मैं हार्पिक इसमें डाल रही हूँ। इसे अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। अगर आपका बाथरूम थोड़ा ही गंदा है तो आप हार्पिक नहीं डालेंगे, तभी आपका बाथरूम चकाचक चमक जाएगा। तो ये मिक्स हो चुका है। अब मैं अपने हाथों में ग्लव्स पहन ली हूँ और एक स्क्रबर ले रही हूँ। तो चलिए बाथरूम में आपको दिखाते हैं हम अपने बाथरूम को कैसे क्लीन करते हैं। तो ये मेरा सिंक है, इसमें आप देख सकते हैं कितने दाग धब्बे लगे हुए हैं। तो अभी इसे हम थोड़ा सा डाल देंगे और स्क्रबर से पूरे अपने सिंक में फैला देंगे। इसी तरह हम अपने बाथरूम के टाइल्स पर भी फैला देंगे। तो आप देख सकते हैं मेरी टाइल्स कितनी गंदी हो गई है और कितने ज़िद्दी दाग लगे हुए हैं। सिर्फ ये नींबू के छिलकों से साफ़ होने वाला नहीं है, इसीलिए इसमें मैंने थोड़ा सा हार्पिक डाला है। अगर आपका बाथरूम इतना गंदा नहीं है तो उसमें आप हार्पिक मत डालिएगा, नींबू और नमक से ही आपका बाथरूम अच्छे से क्लीन हो जाएगा। तो इसे मैं अपने सारे टाइल्स पे फैला देती हूँ स्क्रबर से और 10 से 15 मिनट बाद इसे हम धुल देंगे। तो बिना हाथ लगाए हम इसे साफ़ करेंगे। अगर आपका बाथरूम और भी ज़्यादा गंदा है तो 10 मिनट लगाने के बाद स्क्रबर से स्क्रब कर दीजिए, तो इससे आपका बाथरूम एकदम चकाचक हो जाएगा। 10 मिनट हो चुके हैं, मेरा बाथरूम साफ़ हो चुका है। तो अब इस पर हम पानी डाल के धुल देते हैं और अपने सिंक में भी मैंने पानी डाल दिया है और इस पर भी पानी डालकर हम वाइपर से साफ़ कर देंगे। तो आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में मुझे ज़रूर बताना। और आप मेरे चैनल में पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। मैं आपके कमेंट का इंतज़ार करूंगी कि मेरी वीडियो आपको कितनी हेल्पफुल लगी और ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और फ्रेंड सर्कल में शेयर कर दीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.